कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का स्टेडी लाइन्स पे आज हम क्लास 10 का चेप्टर नंबर 11 है वो अपन देखने वाले वर्तों से समंदित अच्पल देखिए स्लेश थोड़ा सा कम हुआ है अपने इस पार तो इसके अंदर अपने पास जो ग्यार्वी वरस्नावल इसके अंदर में जो टॉपिक है इसके अंदर अपने को दे रखाय एक तो दिर्ग तिरजे खंड, लगू- तिर्जे खंड, दिर्ग वर्त खंड, औ वो अगर छोटा वाला एरिया है तो उसको अपन लगू तरीचे खंड बोल देते हैं और बड़ा एरिया जो ये वाइट वाला दिख रहा है उसको अपन बोल देते हैं दिर्ग तरीचे खंड और जीवा के द्वारा अगर काटा गया चेतरफल है यह अपने पास एक जीवा है ठीक है इस जीवा से जो चेतरफल जो बन रहा है अपने पास जो चोटा वाला चेतरफल बन रहा है वो अपने पास लगू वर्त खंड है और जो यह बाहर वाला जो यह वाला एरिया बच रहा है यह अपने पास important है formula क्या है доommes ने पास सबसे पहले अपने पास है कोंऑ थिटा वाझे तीरजषे खंड अगर बांचे खंड दे रखा है तो तो अपने कुआ मानने के चलना है कि यह अपने पास लगू तीरजफे खंड है क्यों सब्सक्राहीं टीक है तो लगू तीर पूरा 360 डिग्री है वो क्या बनाता है अगर अगर अपन पूरा 360 डिग्री घुमते हैं तब अपने पास चेत्रफल बनता है वो बनता है अपने पास पाई आर स्क्वार यह बनेगा ठीक है तो देखिए जैसे यह अपने पास वर्त होता है पूरा जो वर्त होता है इसके पूरा अपने पास आजाता है तो 350 degree किसके बापर होता है PIR स्क्वाईर के तो एक डिकरी की बात करो अगर 360 की बात करें थिकता आएगा तो एक डिकरी के अंदर कितना आएगा अपने पास्षेज़एगा पर क श्या जाएगा पाई आर स्क्वाइर बट्टा तीन सो साथ इंटू थिटा तो ये वाला फॉर्मूला ये अपने पास ये वाला फॉर्मूला है इसको अपन को इस तरीके से याद रखना है थिटा बट्टा तीन सो साथ इंटू पाई आर स्क्वाइर तो ये कोई ये वाला एरिया तिरीचेखंड को निकालना है तो इसके लिए अपने पास फॉर्मूला क्या होता है थिटा बट्टा 360 इंटू पाई आर स्कॉर्मूला होता है ठीक है फिर इससे आगे अगर अपन देखें कि कौन थिटा वाले तिरीचेखंड के संगत चाप की लंबाई अब लंबाई गयात अगर अगर अगरा अगर आपन लंबाई की बात करें चाप की लंबाई तो यहां से यहां तक लंबाई तो यह केसे रिलेटेड उर फॉर्मूला एंच आगे का Sel combat गय कोर्त को डिरीचे फाफ़ इस पास अपने अपने। इसा निकालने के लिए तर्जयखन्द करें तर्जने निकालने के लिए अपने को फिर्जन खन्द को प्र Rs 26 फवल्य Plis इस पूरे का, देखिए यहां पे पहले में इस पूरे का area निकालूँगा इसका यह वाला पूरा area निकालना पड़ेगा अपने को ठीक है, और इस area में से अपन क्या गठाएंगे तिरبूज वाला किच्टरफल गठा देंगे कौनसा गठाएंगे तिर्भूज वाला तो इसके अंदर से आपन ढटा कुन सा देंसे अपने पास बचेका कुन सा फिर तो अपने पास ये वाला अइरिया बचशाएगा तो इसका फोर्मुला अपने चेतरफल निकाल लेंगे पूरे का ये अपने पास त्रिचेखन था इस तिर्जेखंड का पूरे का चितरफल निकाल लेंगे ठीक है तो इस पूरे का चितरफल अपने पास आ जाएगा और उसमें से अपने माइनस क्या कर देंगे इस तिर्जेखंड ओ ए पी बी यह अपने पास रहा ओ ए पी पी इस पूरे का एरिया निकाल दिया अपने ठ ठीक है ये वाला पूरा निकाल दिया और इसमें से फिर घटाना गौन सा है अपने को तिर्भुज वाला चेतरफल है वो घटा देना है तो अपने तिर्भुज वाला चेतरफल है वो घटा देंगे तो ये तिर्भुज वाला चेतरफल अपने को घटाना है तो अपने पास न सिम्पल वर्थखनड वर्थखनड भी लेजर खाय तो कौन सा है लगुब वर्थखनड भोल रहे है एंपन ठीके लगूफवर्थखनड Abp का चेतर अ ap-b शचेतर फ़ल बाद-धोABP तो अपने पास क्या बच जाएगा यह वाइट वाला आ जाएगा तो यह लिखा है यहां पर पाई आर इसक्वाइर में से अपन लगू तरीजेखंड जो अपने पास ओए पी भी दे रखा उसको अपन माइनस करेंगे ऐसे द्रिग वर्थखंड अगर गयात करना है द्रिग पूरे वर्थ में से इस लगू वर्थखंड को निकाल देंगे तो लगू वर्थखंड ABP का शेत्रफल अपन क्या कर देंगे माइनस कर देंगे तो अपने पास इसका एरिया आ जाएगा ठीक है तो यह अपन सिंपल दरीके से निकाल सकते हैं अब देखिए आगे फिर अपने बास केवल यह फोर्मुले याद रखने है फोर्मुले अगर अपने को याद हो गए तो फिर अपने आसानी से कर सकते हैं जैसे 11.1 है उसका पहला गयूसन है आराम से देखिएगा इसको इसमें बोला 6 cm तिरिजा वाले एक वर्थ के आपने को 6 cm टिरिजा और यह मैंने चेंटर ले लिया और मैंने तुर मैंने चत्पा अंदर चेंट ढाले अपने को ठीजा दे так तो आपने को क्या पूछा है इसने पूरे तिर्जेखन का चितरफल मतलब ये पूरा एरिया आपने को पूछा है इसने की इस एरिया का चितरफल क्या होगा ये अपने को बताना है ये वाला एरिया आपने को पूरा बताना है कि इसका चितरफल क्या होगा तो इसका चितरफल और आर का मान, तिर्जा का मान किता दिया है, यह अपने को दिया है, 6 cm, यह तो अपने को दे रखें, फिर अपने को करना गया है, इसके अंदर, कि तिर्जे खंड मतलब लगू तिर्जे खंड का छेतर फल गयाद करना है, तो लगू तिर्जे खंड का फर्मूला क्या होता है ठिटा बाट्टा 3060 इंटु पाई पाई आर स्कवाईर तो त्रमान। जो दे रखा है वो लिगते जाओ ठिटा अब गिता दिया है 60 तो यहां पे लिग दिया अपने 60 ब्टा 3060 इंटु पाई का मान गिता ले नैबने कू बाईस बटा साथ और आर का मान किता दिया है छे दिया है तो 6 का स्कॉर इसको अपन सटल करेंगे तो किता जाएगा 60 बट्टा 300 एक विनुट यहां पर दिया है अपने को 3060 इंटू पाई का मान हो गया आपने पास 22 बट्टा 7 इंटू 6 इंटू 6 यह 0 से 0 कट गया 6 चाट गया छे बार इस 6 से 6 कट गया तो 22 चे किते हो गए 132 तो अपने पास 22 को 6 से गुणा करेंगे तो आएंगे 132 और बट्टा के अंदर आगे आपने पास 7 तो 132 के अंदर अपने लगबग भाग देंगे 7 का यह लगबग कित्ती बार जाएगा आपने पास 18.183 सेंटिमीटर इसकोईर के अंदर आएगा जोबी चेतर फ़ल है इसकोईर के अंदर आता है तो सेंटिमीटर स्कौयर तो यह अपने को ऐसे पहला स्वाल करने नोर्मल क्या याद रखना है आपने को simple formula याद रखना है कि लगू तरीचे कंट का चेतरफल होता क्या है ठीक है इनके अंदर confusement होना इनको ढंग से देख लेना कि यह होते क्या है ठीक है बार-बार class को repeat करके एक बार देख लेना कि इनमें अंतर होता क्या अपने को फिर देखो दूसरा क्या है जैसे जैसे अपन क्यूशन करेंगे वैसे वैसे concept अपने क्लियर होता जाएगा लेकिन एक बार इसको ढंग से देख लेना दूसरा क्यूशन अपने पास दे रहा है एक वर्थ के चतुर्थांस का चेतरफल ग्याद कीजिए इसकी परीधी 22 cm है देखिए इस बार क्या बोला इसने एक वर्थ का चतुर्थांस ग्याद करना है ठीक है यह अपने पास क्या हो गया एक वर्थ हो गया इस वर्थ का आपने को क्या ग्याद करना है चतुर्थांस तो देखिए चतुर्थांस होता क्या जैसे मैं इसको अगर बीच में से लूँ ऐसे इसको अगर अप तो यह चतुर्थांस पोचिए signa candle जो मुझाताना कि आपने को कितना है यह चतुर्थांस को जो इसका है क्या है यह चतुरतांस है तो ये एक थृजय खंडी है और वह लहाद किसा है यह लगू ठिर्जे cant है त्थी तो यह अपने को इस भी तैको क्या जिता है ते न Kilे संब्कुगारश करना है लगू तिरुचे खंडुखा इसका अधा इसको में कॉझ स्कॉझा सब्सक्राइब करने सिसके स्नुर्णहद पास नार्वन फॉर्मूलह मिं में भिथे सुट उ म्नट. ट्रीक monopoly Rs 2 अब थीतय मेरे को बटा यहांपे थीत्था KITA लिख दूँगा मैंग्लख दूगंगा लेकिन क्या मिरे को इसमें र की मेल्यू पता है I Strongly पता है क्योंकि यहां पर以上 केबल किया दिया परी reverie तो आर कमान इसं देरां से प्र्धक्राइब नै यहां से जो म nochmal तो देख अपने को दी क्या यहां पर वर्थ निया सुम्राइब उए compelled कि अपने कुछ मरें तो यहां से वर्थ की परिदेगา यहां से मैं क्या जात कर लूंगा कि यहां से अपने पास किया आ जाएगा अर की वेल्यू आ जाएग तो यहां पर होता क्या है र बराबर अपने पास हो गया 22 और यहां पर भाग के इंदर डिवैट में चले जाएगे तो 2 into π कमान किता होता है 22 बट्टा साथ आएगा वो 7 कहां चला जाएगा उपर चला जाएगा तो 22 से 22 कट हो गया 7 बटा 2 बचे तो R का मान क्या बचा 7 बटा 2 यह अपने पास मान बच गया R का ठीक है 7 बटा 2 अपने पास माना गया R का तो यहां से अपन र कमान शात बटाधा 2 हो गया, वो अब अपन इस फोर्मूले में लिख सकते हैं, यहां आर भी बता है अब अपने को और ठीटा भी बता है, तो यहां से अपन चत्रतांस का शेतरफल निकाल सकते हैं, तो ठीटा कमान कितना है? लिखते जाओ, 90 बटा, 360 इंटू πाई कमान हो अगर इस्क्वाइर करेंगे तो क्या आएगा यहां से अगर इस्क्वाइर करें तो यह अपने पास आजाएगा 90 बटा 360 इंटू 22 बटा 7 इंटू 7 बटा 2 इंटू 7 बटा 2 तो यहां से 0 से 0 कट हो गया नू से ए इक दोगया चार बटा है साथ से तक चोऑ गया यह अचै तो यहां से मैं आ आपने पास कि यारा बटा कि नीची किटे गशे अपने पास 77 नीचे-बचे-दो दोनि-चार-चारत-दूनि- आठ reiिपleo test सतर बटा आट सेंटिमेटर स्कॉाइर आपने बास ao नौर्मल के सेंटिमेटर इसक्वाइर तो इस हेसाब से अपने को यह दूसरा सिंपल सिन देखिये क्या था किया याद रख ना 2 कि इस खेल चो है प्रीदी क성 दे दिया था यही इस प्रीदिन तो आर कमान अंगो निकाल थे सिंपल जो फोर्मॉला और न किस गडू करो और इंसवर नीकाल लो तो अपने पास एंसवर आ जाएगा एक घडी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई 14 सेंटिमेटर है अब गड़ी की सुई रखिए बिसकी लंबाई 14 सेंटिमेटर हैं तो 5 मिनट में गुमिए यह में रहं हो पांस मिनिट मैं रचित जहेत्रफल तो यह वाला जो एरिया वह इनका किऊत्ँ आया यह लेकिन पर इसने क्या नहीं दिया कर दीया यहां पर 5 मिनिट बोला है तो अब मिनिट से अपने को थिटा निकालना पड़ेगा इस में यह important है इस हाले के इंपोर्टेंट है कि minute दे रखिए कि इस minute से अपने को क्या निकालना है थिटा निकालना है तो आपकी निकालेंगे कैसे अपन वह देगो अपने को पता है कि मिनिट वाली सुई है वह एक चक्र पूरा करती है जब उ एक मिनिट में कितना बनाएगी एक मिनिट का निगालना है तो अपने क्या करेंगे 60 का इदर भाग लगा देंगे तो 360 बटा 60 है जाएगा एक जिरो से एक जिरो गया यहां से यह कटा छे बार कितने बार कटा छे बार तो मतलब एक मिनिट में वो कितना कौन बनाएगी छे डिगरी का कौन बनाएगी तो पांच मिनिट में कितना बनाएगी तो पांच मिनिट में अगर एक को पांच से गुणा करेंगे तब पांच आएगे तो इधर भी पांच से गुणा कर दो तो छे इंटू पांच करेंगे तो यहां पर मान कित्त आ जाएगा 5 मिनिट के अंदर जो कॉन बनाया इसने वह हो गया तीस डिगरी का कितने ि लिगरी का किति लिगई तो यहां से अपने अपने पास पास ऐी का इस कितनी आप तीस तीश डिगरी किती हाँ र की वेल्यु कितनी है अख्यgod जानते हैं आपने को वाला फॉर्मूला लगाना फॉर्मूला लगाते हैं अपने पास एंस्वर आ जाएगा तो क्या होता है घड़ी द्वारा पांस मिनिट में बनाया गया चेत्र फल या सिदा बोल तो कि लगू तिरिजे घंड का चेत्र फल लगू क्या हो जाएगा यह अपने पास हो जाएगा थिट्टा बट्टा टिन सो शाट इंटो पाई आर स्कुएर तिट्टा का मान कितना है अभी अपने निकाल है thief र Rapha 3 3060 into π का मान हो गया 22 बटा 7 और r का मान हो गया 14 तो 14 का ispare करना है तो यह अपने पास क्या गया 30 बटा 3060 into 22 बटा 7 into 14 into 14 यहां से 0 से 0 कट वा 3 से यह कट गए 12 बार ठीक है यह वाला कट गया आपने पास दो के पाड़े से 11 बार कट और यह कट आपने पास 6 बार फिर यह दो के पाड़े से यह कट गया तीन बार और यह वाला कट गया 7 बार तो कित्ता हो गया एक मिनट चेतर फिल बुचा ठीक है तो अपने पास 17,77 into 14 बटा के अंदर कितने है साथ तेरी 21 ठीक है तो अपने पास अपर तो कित्ता है यहाँ पर अपने पास 0 से यह कट गया 0 बार यह से यह कट गया 12 बार ठीक है तो अपने पास एक पटा बारा और 22 into यह अपने पास आ गया ठीक है तो इसको अगर मल्टिप्लाइ करेंगे तो कित्ता आ गया उपर आ गया अपने पास 77 into और कट रहा है यह साथ दो नहीं होता है यह कट रहा है यह से कट गया दो बार तो 77 into 2 कित्ते होगे अपने पास 154 यह सीधा हो जाएगा यह होगे अपने पास 154 और बटा के अंदर कित्ता है 3 तो 154 के अंदर 3 का भाग लगा लाना है सीधा अपने पास क्या आ जाएगा 154 बटा 3 cm2 यह अपने पास क्या जाएगा गड़ी द्वारा पांस मिनिट में बनाया गया जो छेत्र फल वो अपने पास आ जाएगा 154 बटा 3 कि देखिए अगला क्यूसन चौथा क्यूसन है अपने पास दस सेंटिमेटर तिरिज्या वाले एक वर्त की कोई जीवा केंद्र पर समकोन अंतरित करती है ठीक है वापिस अपने पास सिंपल है तो वह है अपने पास जो वर्त है वह हो गया इस वर्त के अंदर क्या दे रखा आपने को 10 cm तिरज्या दे रखिए तो यह अपने पास 10 cm तिर जागे यह अपने पास 10 cm फिर यहां से अपने को एक और दे रखिए यह वाली ऐसा सा अपने पास दे रखा है तो 10 cm तो इसकी क्या दे रखिए तिरज़ा यह भी 10 है और यह भी कितनी है 10 है फिर इसने बोला है कि इंद्र पर समकौन अंतरित करती है मतलब यहां पर जो कौन है वो कितने डिगरी रखिए 60 cm को बना रही है ठीक है तहरे तिरजय खंड का छेतरफल उसमें से माइनस क्या कर देंगे तिरफुष का छेतरफल तो तो संगत लगुवर्थ खंड का छेतरफल इसके अंदर थिटा और डूनों दे रखेंड़ें तो पहले आपने दोलों चीज तो डिखते हैं कि अपने को दिया क्या होगा है थिट ही अपने को 90К करक्也 और र गा már दिया है आपने को वї तिया है 10 cm पुछा क्या है लगू वर्थखंडका लगू वर्थखंड का चैत्र कम कि एक मिर्थखंड का जितर कॉलब देखिए इसके अंदर क्या दे रखा आपने को थिटा कमान थिटा दिया आपने को 90 और आर कमान जो दिया आपने को 10 सेंटिमेटर यहां पर आपने को याद क्या करना है लगू वर्थकंड याद करना है टीमें लगू वर्थकंड का चित्रफल यह गश्यदर करेंगे अपन पूरे त्रीजे ett rep का चित्रफal एंजो समें से हमाइप क्या जीचंगे लगू क्या वह कि अ ठीकषग का चित्रफल ऑफने हैं तिरंबूच का चित्र फ्ल सब्टात एक बटा थित्टा रटा रटा चित्रफल के सब्लब चो, पई-r स्कवाएर माइनस तिरंबूच रहे है दीज़िता रहता जो हम्ता हैं, यहां पर अधार आधार 2 यहां पाछ तीनगा म लेरे रहे हैं, Chattahyr एंटु Πैर एंडी publis ए area square system का मान गितता है यह साथ इंटु एंडी आरं का मान गिता दिया है 10 दस का square माइनस एक बटा दो दधार मान गितता है इसमें अधार भी 10 ईर उंचए है 9 उतनी होई मित इंडार भी 10 इंटू 10 है 2 से हमें चाद गया का यहां पर पाई कमान अपने को यह लेना है 3.14 पाई कमान लेना ही तीन पॉंट एक चार लेना है 3.14 यहां से 0 से 0 कटा और यहां से 9 से 36 कट गए 14 बार पोईंट तो बट्त में कित्त आएंगे 100 से 10 का स्कौर कट गया तो निच्छे उपर तो क्या बचा 304 अ रोबट्टा में क्या बच्छा अपने पास चार माइनस यहां पर आगए अपने पास पचास तो 304 के अंदर अगर आपन चार का भाग लगाएंगे तो यह कित्ती बार जाएगा लगबक अठतर पॉइंट पांच अठाटर बार चला जाएगा किती बार जाएगा साड़े अठतर बार चला जाएगा यहां पर लिखते देते हैं कि यह भाग गया अपने पास अठतर पॉइंट पांच वार माइनस करना अपने को पचास तो अठतर पॉइंट पांच में से अगर अपन पचास माइनस करते हैं तो यह कित्ता आ जाएगा अपने पास साड़ा थाइस तो अठाइस पॉइंट पांच यह किसमें आएगा सेंटिमेटर स्कॉयर में यह पहला किसम तो अपने पास आ गया लगू वर्थ खंड का जो चेतरफल है वो अपने पास इस तरीके से आ गया फिर देखिए दूसरी चीज अपने को क्या पुछिए इसने दू अबकुछा बचा है इसका मैं नोट चेंज करते ताहिए पर है कि जो ग्रीन एडिया बचाए अपने पास यह वाला कि यह क्या होगा दिर्गत रीचेकंड होगा है कि इसका निकालने के लिए अपने को क्या का ना पड़ेगा ये वाला गयात करना है ठीक है ये ग्रीन वाला जो एरिया है इसका छेतरफल निकालने के लिए क्या करना है देखो अपने को पूरे वर्थ का छेतरफल निकाल के अगर मैं इस त्री üzerकन का छेतरफल निकालद कि इस नंदर व्यड़ का ये ले लेता हूँ कि यहां से अठा दें तो किवल कॉन सा बचेगा पूरे वर्द के से अगर येलो वाण बचेगा डिर्ग तिरिजित्य कंड का शेत्र पर डियान करने क्याँ परकी आप एक यांपर है अपने पास क्या जाएगा दिर्ग 30 खंड का चेतरफल दिर्ग 30 खंड का चेतरफल याद करना है यह दूसरा था आपने पास तो इसके अंदर क्या करना है पाई यार इसकोई वर्द के चेतरफल में से माइनस क्या करना है लगू 30 खंड का चेतरफल लगूतिरिजे खंड का खितर फल ये मानस करना है या तो आप मान सीधा लिखते हो ये अपने लगूतिरिजे खंड का खितर फल जो यहां से निकाला है अपने ये मान अपन सीधा लिख सकते हैं Juliettear. operations यहां से लिखते हो या एक बार इसको फिर से solve कर लो और कमान अपने पास कितना दिया है और कमान दस का माइन थे यहां पर अपने पास लगूत रिखन का इस तरह नव to यहां से इस का मान ने करेंगे तो पॉंट रटा आया तो बट्टा में किता है 100 इन 2 0 से यह वाला कट गया तो अपने पास किता बदा 3044 मैनस थिटा का मान अपने को 90 लिखना है बट्टा 3060 यहां से पॉंट रटेगा तो यह बट्टा में किता आएंगे 100 2 0 से यह 0 कट गया यहां से यह कट गया चार बार तो 314 के अंदर 4 का भाग लगाएंगे तो किता आएगा 78.5 यह आगया यहां पे 78.5 अब 314 मैंसे अपने को 78.5 माइनस करने है तो 314 मैंसे अगर मैं 78.5 है वो माइनस करूँ ठीक है यहां पर मान किता आजाएगा मेरे पास लगबग आएगा चलिए इसे अगले क्यूशन पर जलता है अगला क्यूशन देखिए पांच फ़ां तिर्जा 21 सेंटिमेटर वाले वर्त के एक चाप पर 60 डिगरी का कौन अंतरित करता है ज्यात कीजिए चाप की लंबाई चाप द्वारा बनाएगे त्रीजेखंट का चेतरफल संगत जीव तिर्जा दopyने को तौन ऑर कितने का बनाए है चाप की लंबाई थिटा द्वारा इसाट में निक लिख उनपर पे थित्ता दे दिए और r कमान दे दिया अपने को तो थित्ता और Camande did अवह आपन क्या करएंगे यहां पर सब से पहले चाप की की लंबाई आ क्षाप की लंबाईक तुन क्या हैईगी फॉर्मुला क्या होता है थित्ता बट्टा 306 इंटू 2 πी आर यहां पर इत्ट्या का मान लिखेंगे अपनद 60 बट्टा 305 का मान अट करना होगया 22 22 का सब्सक्राइफ का गेंक हैं Kiaway काता पर ट्रकर तो website 0 0 6 से यह गया हैं 36 गे चाउब गया 36 पर फिर 7 साथ यह गया 3 वार 3 यह गया दो वार दो से यह दो गया तो अपने पास मान किता है बाइस तो चाप की लंबाई किती है बाइस सेंटीमेटर यहां से यहां तक यह वाली चाप की लंबाई किती है यह बाइस सेंटीमेटर आईए ठीक है अब देखिए यह हो गया पहला किसन दूसरा बुदुला है चाप दोरा बना यहां पर अपने पास दूसरे के अंदर फॉर्मुला हो जाएगा लगू त्रीजेगंड का चेतरफल कि लगू त्रीजेगंड का चेतरफल निकालेंगे तो इसका फॉर्मुला होता है थिटा बटा तिन सो साथ इंटू पाई आर स्कॉर यहां से अगर अपने मान निकाले थिटा का मान कितना है अपने को इकिस का स्कॉर यहां से इकिस का स्कॉर खलेंगे तो कितना आएगा साथ बटा तीन सो साथ इंटू बाइस बटा साथ इंटू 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 मैं किकिस यहां से जिरो से जीरो गया किया यह शो किया सब्सकेर से और यह कंत तीन यह कट गया साथ वार 3 गट गया 11 और 21 को घुना करेंगे तो यह कित्त हाएंगा अपने पास 231 केटी में अटिपोर्य तीक है 2301 को alien 20 को घुना करेंगे तो इन दोनों संक्हरों को लिख दू और इन दोनों को एड़ muk erzählt-129 को एड़ कर दो तीसरा अपने को पूछा है, तीसरा अपने को पूछा है, इसने संगत जीवा द्वारा बनाएगे वर्त खंड का चेतरफल, अगर यहां पर जीवा अगर मैं खेच दूँ, मानलो यह वाली जीवा है, यह वाली अगर जीवा अपने यहां से यहां तक खेच दी, ठीक है, तो यहां से इसका जो चेतरफल है वो क्या होगा वर्थ खंड का चेतरफल क्या होता है तिर्जी खंड का चेतरफल और वर्थ का चेतरफल माइनस तिर्जी खंड का चेतरफल माइनस तिर्भुज का चेतरफल ठीक है तो अपने को वर्थ खंड का चेतरफल ग्यात करना है डेखे वर्थखंट या लगू वर्थखंट बोल दो इसको लगू वर्थखंट का चेतरफल ये क्या हो जाएगा लगू बर्थखंट का चेतरफल हो जाएगा अपने पास pi-r-square में से minus करना है नई नए pi-r-square नए pi-r-square नए आएगा लगू 30 खंड का चेतरफल लगू 30 खंड का चेतरफल लगू 30 खंड का चेतरफल और माइनस हो जाएगा तिरबुच का चेतरफल ठीक है तो यहाँ पे लगू 30 खंड का फर्मूला दा हो गया ठीक हो गया थिट्टा बट्टा 360 इंटू पाई यार स्कॉयर और माइनस तिरबुच इसके अंदर देखिए यह सम बाहू तिरबुच है तो सम बाहू तिरबुच का अपने पास फर्मूला होता है यहाँ पे अपने पास थिट्टा का मान हो गया अपने पास इसलिए यह वाला आपने पास सम बाहू तिरबुच है एक क्वाइब आए इंटू पाइ कमान किता है 22 पटा साथ इंटू आर कमान किता है 21 21 का स्क्वाइर माइनस अंडर रूट्ट 14 भुजा कमान दिया 21 21 का स्क्वाइर तो यहां से सिंपल हुई काटेंगे हैं अपन एक मिटा आगे ओर चल लाते हैं, आपन साट बटा थेन सो, साट बटा थेन सो, साट इंटू बाइस बटा साथ, 21 का मान, 21 इंटू, 21 माइनस अंडर रूट तीन बटा चार, और यहाँ पर आ जाएगा, इंटू, 21 इंटू, 21, ठीक है, यहाँ से अगर आपन काटा पीटी करें तो क्या आएगा, 0 से, 0 गट गया, यह से गट गया, 6 बार, यह गट गया, 11 बार, यह गट तीन बार, तीन से यह गट गया, 7 बार, 7 से, 7 गट गया, इधर तो अपने पास आगे वापस, 200, 31, किता है, 200, 31, और इसको अगर अपन सरल करें, अंटूट 3 बटा 4 बाले को, और यह बाला आजाएगा, अंटूट 3 बटा के अंदर यह आजाएगा, 4, 4 का भाग, 4, 41 के अंदर देंगे, यह बाला जाएगा, लगबग 110.25 पार, 110.25 पार भाग जाएगा, यहाँ से इसको सरल करें, 231 माइनस, 110.25 और अंटूट 3 का मान अपन जानते हैं, क्या होता है, 1 1.732, यह इसका मान होता है, याद नहीं है, तो इसको याद कर लेना बहुत काम हैगा, अंटूट 3 का मान क्या होता है, 1.732, इन दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे, तो यह लगबग अपने पास आजाएगा, 190 के आसपास आएगा, तो 231 माइनस यह आएगा, 190, और सेंटिमीटर स्कॉयर, तो यह अपने पास इतना मान आ जाएगा, तो दोस्तों अपने अभी तक 5 क्यूसन कर लिये हैं, और थोड़ा इसका बैसिक, इसका ग्यारवी परसनावली का अपने समझा है, तो आगे की क्लास अपन करते हैं, 5 क्यूसन तक आप रिवाइज कीजिए वापिस इनको मिलाईए, और सरल कीजिए अगर समझ में नहीं आ रहे हैं, तो एक बार या दो बार वीडियो और देखिए, आसानी से समझ में आएगे, प्रेक्टिस ज्यादा से ज्यादा कीजिए, एकदम आराम से समझ में आएगा, और जो भी आपके साथी हैं, 10th क्लास क इस पार का पूरा पॉर्सन है, वो अपन कंप्लेट करने वाले हैं, धन्यवाद